हेलो दोस्तों, तो आप लोग का स्वागत है सिक्स सिक्स creator में। मैंने ola का जो S one second generation है उसको बुक करा दिया है। अगर आप लोग भी सेकंड जनरेशन बुक कराना चाहते हैं तो मैं उसके बारे में थोड़ा आप लोग को इन्फॉर्मेशन देना चाहता हूँ कि आप लोग कैसे उसको बुक करा सकते हैं। तो पहले बात कर लेते हैं कि बुक करने के लिए क्या करना होगा। आ, बुक करने के लिए आपको किसी भी आपके जो नियरेस्ट ola सेंटर है उस पर आप लोग जाके बुक करा सकते हैं। वहाँ पे आपको जाने के लिए एक आधार कार्ड और पैन कार्ड और जो आपका पेमेंट मेथड है वो आपको लेके जाना है। फाइनेंस जिसको कराना है उनके लिए भी ऑप्शन है, वहाँ पे फाइनेंसर अवेलेबल रहते हैं। और जिनको जो है सीधा कैश लेना है उनके लिए भी ऑप्शन है। आप लोग क्रेडिट कार्ड से, डेबिट कार्ड से या यू पी आई से या पेमेंट कैश के थ्रू भी आप लोग पेमेंट कर सकते हैं। वैसे ज़्यादातर लोग यू पी आई और क्रेडिट कार्ड या डेबिट कार्ड का इस्तेमाल करते हैं, तो मैं सजेस्ट करूँगा कि आप लोग तीनों तीनों ऑप्शन से चूज़ कर सकते हैं। और स्प्लिट पेमेंट का भी मेथड हो जाता है, आप लोग दो तीन कार्ड से भी पेमेंट कर सकते हैं। आप लोग चाहे तो थोड़ा बहुत पेमेंट क्रेडिट कार्ड से कर सकते हैं, थोड़ा बहुत आप लोग डेबिट कार्ड से कर सकते हैं, यू पी आई से भी आप लोग पेमेंट कर सकते हैं। तो हर तरीके का ऑप्शन मिल जाता है, इसमें कोई दिक्कत की बात नहीं। और जो पेमेंट है वो आपके मोबाइल से ही होगा। मोबाइल से इन the sense मतलब कि आप, आप आपके फ़ोन में ola का जो ऐप है वो डाउनलोड होगा और उसी से आपको पेमेंट करना पड़ेगा। तो सब प्रोसेस जो है पेमेंट सब वो लोग करा देते हैं, जो ola में एक्सपीरियंस में सेंटर में जो रहते हैं सब लोग, वो लोग आपका करवा देते हैं। अब बात कर लेते हैं कितने की पड़ेगी। तो एक लाख साठ हज़ार के आसपास इसकी price है। और बाकी तो आपका अगर एसेसरीज लेना चाहते हैं, एक्सटेंडेड वारंटी वगैरह लेना चाहते हैं तो price जो है एक लाख बहत्तर हज़ार के आसपास चली जाती है। और अगर आप लोग वो नहीं लेना चाहते, क्योंकि मैंने जो है एक्सटेंडेड वारंटी और ola केयर वगैरह नहीं लिया, और जो मैंने इंश्योरेंस भी कराया वो भी मैंने नॉर्मल वाला लिया, जिसमें मैंने पर्सनल एक्सीडेंटल वाला कुछ नहीं लिया था। तो सब करने के बाद में मुझे एक लाख साठ हज़ार की ये पड़ गई। अब मैं आपको जैसे बताना चाहता हूँ कि वहाँ पे जब आप जाके बुक करवाएंगे तो उसका आपको कोई चार्जेस नहीं दे रहे हैं, खाली आपको अपना एक आधार कार्ड और पैन कार्ड ले जाके देना है। फिलहाल ola जो S one second generation है वो आपको एक्सपीरियंस सेंटर पर देखने को नहीं मिलेगी, क्योंकि अभी ये गाड़ी नहीं आई है। तो जो ola सेंटर पे जब आप लोग जाएंगे तो आपको पुरानी जो एस वन है सेकेंड जनरेशन, फर्स्ट जनरेशन वाली वही देखने को मिलेगी, सेकेंड जनरेशन अभी वहाँ पर नहीं आई है। तो ये चीज़ है, अगर आप लोग फिजिकली गाड़ी देखना चाहते हैं तो अभी वो अवेलेबल नहीं है, आप लोग मोबाइल में ही देख सकते हैं उसको, या यूट्यूब वगैरह पे आप लोग उसको देख सकते हैं। फिलहाल बात कर लेते हैं कि इसमें और उसमें क्या चेंजेस है। तो जो फर्स्ट जनरेशन है दोस्तों उसमें फ्लैट बोर्ड नहीं था, और जो सेकंड जनरेशन है इसमें आपको फ्लैट बोर्ड देखने को मिल रहा है, और बाकी इसकी थोड़ी range ज़्यादा की गई है। अब मूव ओएस वगैरह भी आया है तो उसकी वजह से थोड़ी गाड़ी और बेटर की गई है। तो जैसा होगा, आप लोग अगर बुक कराना चाहते हैं तो आप लोग जाके बुक करा सकते हैं। और डिलीवरी की बात करें तो मुझे जो है डिलीवरी छः अक्टूबर की दी गई है। फिलहाल मैंने इसको बुक कराया था बाईस तेईस अगस्त में मैंने इसको बुक करा लिया था, लेकिन अभी इसकी डिलीवरी स्टार्ट नहीं हुई है। डिलीवरी शायद सितंबर के एंड तक मिलेगी मुझे, जहाँ तक वो लोग कह रहे थे, क्योंकि सिक्स अक्टूबर का डेट है। लेकिन एक्सपीरियंस सेंटर वाले से बात किया तो उन्होंने कहा कि सितंबर के एंड तक वो लोग कोशिश करेंगे कि मुझे मतलब दिलवा दें। तो बाकी का प्रोसेस जो है, अगर आप जो भी होता है बाकी प्रोसेस वो सब बैक एंड से ही होता है। खाली आपको फर्स्ट टाइम जब आप लोग जाते हैं तो आपको खाली आधार कार्ड पैन कार्ड ले जाके देना होता है और बाकी सब प्रोसेस हो जाता है। फिर पंद्रह दिन के बाद में आपको जब मैसेज आता है, तो जब रजिस्ट्रेशन होगा गाड़ी का, तो रजिस्ट्रेशन के समय फिर आपको रजिस्ट्रेशन ऑफिस से फ़ोन आएगा आर टी ओ वगैरह से, फिर वहाँ से ओ टी पी वगैरह वो लोग लेते हैं, तो उसके बाद में आपकी गाड़ी जो है रजिस्ट्रेशन हो जाता है। फिर गाड़ी आपके। और एक बात खास बात मैं ये बता दूँ, अगर आप लोग ola experience center पर डिलीवरी लेते हैं तो आपके जो हज़ार रुपये है वो बच जाएंगे। अगर आप लोग अपने घर पर डिलीवरी लेना चाहते हैं तो उसके लिए आपको एक हज़ार ज़्यादा पे करना पड़ सकता है। तो उसके साथ में और गाड़ी के साथ में इस समय कोई एसेसरीज नहीं देखने को मिल रही है, खाली एक हेलमेट दिया जा रहा है सेकेंड जनरेशन के साथ में, और बाकी जो आपका पोर्टेबल चार्जर है वो आपको मिलेगा जो चार्जिंग के लिए होता है। तो इतना ही सब कुछ दिया जा रहा है। गाड़ी की बात करें कुछ फीचर्स की, तो इसमें जो है आपको फ्लैट बोर्ड है और जो इसका सीट है, जैसे कि आपने सेकेंड एस वन का जो सीट देखा था प्रो का, जो फर्स्ट जनरेशन वाली थी, उसकी सीट और जो बूट स्पेस है वो थोड़ा चौड़ा है, मतलब छत्तीस लीटर का है। अब इसमें आपको दो लीटर का स्पेस कम मिलेगा, तो सीट भी थोड़ी पतली मिलेगी, जो कि थोड़ा अच्छा ही है, क्योंकि एस वन में कंप्लेन आ रही थी कि सीट बहुत चौड़ी है, बैठने में दिक्कत होती है बॉयज़ वगैरह को, तो इस वजह से उसको थोड़ा फ्लैट इस बार किया गया है, थोड़ा छोटा किया गया है, सीट को नैरो थोड़ा बनाया गया है। और बाकी टेलीस्कोपिक जो है इसमें दो साइड में दिया है, मूव ओ एस का भी इसमें मिला है। तो ये सब थोड़ी बहुत चीज़ें हैं। और बाकी अभी मैं आपको अपने स्क्रीन पर आपको सब कुछ दिखेगा, तो उसके थ्रू मैं आपको सब समझाऊंगा।
हेलो दोस्तों, आपको ऊपर इलेक्ट्रिक वाले सेक्शन में दिख जाएगा माई ola जो ऐप होता है, ola ऐप, उसी में आपको जाना है। और इलेक्ट्रिक वाले सेक्शन में जैसे ही आप जाएंगे फिर वहाँ पे जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो आपको ऑर्डर्स वाली सेक्शन में ऑटोमेटिकली आप चलेंगे। रजिस्टर मोबाइल नंबर से ही इसमें जो है उसी से होता है। अब देखिए ola का एस वन प्रो जैसे जेन टू जो दिखा है, मैंने इसको बाईस अगस्त को परचेज़ किया था। जो परचेजिंग विंडो थी वो पंद्रह अगस्त से शुरू हो गई थी, तो अभी भी आप परचेज़ कर सकते हैं, अभी भी आप विंडो ओपन हो गई है। अब जैसे मैं आप देख सकते हैं मेरा ब्लैक कलर का है तो ऊपर ब्लैक कलर का स्कूटर दिखा रहा है, डॉक्यूमेंट्स वेरीफाइड हो गए हैं और परचेज स्कूटर वेरिफिकेशन हो गया, इंश्योरेंस के वाई सी डन हो गया। अब जो मेरा स्कूटर है वो लिख के आ रहा है, जैसे आप देख सकते हैं गेटिंग your scooter ready. तो अभी ये लोग डिस्पैचिंग के लिए तैयारी कर रहे हैं। फिलहाल पंद्रह के सितंबर से ही इन्होंने कहा है डिलीवरी स्टार्ट करेंगे और उसके बाद में फिर स्कूटर का रजिस्ट्रेशन होगा। रजिस्ट्रेशन के समय आपके मोबाइल पे कॉल आएगी, ओ टी पी वगैरह वो लोग लेंगे रजिस्ट्रेशन वाले, और फिर आपका स्कूटर जो है आपको डिलीवर हो जाता है।
उसके बाद में आपको स्कूटर जाके आपके जो भी नियरेस्ट सेंटर है वहाँ से आपको लेना होता है। अब देखिए ये ओला एस वन जो प्रो है सेकेंड जनरेशन है, इसमें कुछ खास, इसका one point forty seven lakh rupees के आसपास इसकी एक्स शोरूम price है। वन नाइन्टी फाइव का इसमें आपको range मिल जाता है सर्टिफाइड, ग्यारह की पीक मोटर है और एक सौ बीस की स्पीड है। कलर इसमें आपको पांच कलर मिल जाते हैं। पहला जेट ब्लैक कलर है, जेट ब्लैक कलर यही मैंने मंगाया है, और बाकी इसमें पांच कलर का ऑप्शन। ये आपका खाली ग्लॉसी पे आएगा। इसके बाद में जैसे ये जो कलर है इनका एमिस्थेस्ट करके जो है, ये आपका लगभग मैट फिनिश पे रहेगा, ग्लॉसी पे नहीं रहेगा। जेट ब्लैक के अलावा सारे ही कलर्स जो है वो मैट फिनिश पे रहेंगे। ये मैट वाइट है, मैंने जैसे बताया कि आपको खाली ब्लैक जो कलर है वो आपको खाली ग्लॉसी मिलेगा, जो जेट ब्लैक है उसके अलावा आप कोई भी कलर लेते हैं वो आपको ब्लैक मिलेगा, वो आपको मतलब मैट फिनिश पे मिलेगा। ये मिडनाइट ब्लू है, ये भी कलर आपका मैट पे ही मिलेगा, और एक ब्लू कलर जो इसका आया है वो भी आपको मैट पे ही मिलेगा। तो ये ब्लू कलर आप देख सकते हैं जो कि स्टेलर ब्लू के नाम से है, ये भी आपका मैट फिनिश में ही मिलेगा। कोई भी कलर इस बार जो इनके पांचों कलर है उसमें से जो चारों कलर है जेट ब्लैक के अलावा वो ग्लॉसी पर नहीं है, मैट फिनिश पर है। तो ये फाइव कलर्स में अभी ये फिलहाल अवेलेबल है। फ्लैट बूट है इसमें, जो फ्लैट फुट बोर्ड है वो मैंने आपको बताया था कि जो पहले थोड़ा बीच में हम्प आता था वो हम्प इस बार अब इन्होंने हटा दिया है, और आगे से टेलीस्कोपिक सस्पेंशन दो दे दिया है। बूट स्पेस छत्तीस से घटाकर चौंतीस कर दिया है, और पीछे जो ग्रैब रेल है इसको थोड़ा इन लोगों ने बेटर बना दिया, क्योंकि जो पहले वाली ग्रैब रेल थी वो इतनी अच्छी नहीं थी, और इस वजह से कंपनी ने इस बार स्कूटर में काफ़ी सब चेंजेस किए हैं। प्रॉक्सिमिटी अनलॉक आपको उसमें भी मिलता था, एस वन प्रो में भी जो फर्स्ट जनरेशन थी, और क्रूज कंट्रोल भी मिलता था, और वो दोनों चीज़ इसमें भी आपको मिल रही है। इसमें आपको और आगे जो चीज़ मिलेगी खास अपडेट्स हैं वो भी मैं आपको भी बताऊंगा। अब देखिए जो नेक्स्ट feature आ जाता है वो पार्टी मोड है। पार्टी मोड आपको एस वन प्रो में भी मिलता था और इसमें भी आपको जो है पार्टी मोड मिल रहा है। इसमें थोड़ा बहुत और फीचर्स दिया गया है। पार्टी मोड देखना पड़ेगा जब डिलीवर हो जाएगा कोई स्कूटर तब चला के ही पता चलेगा कि और क्या क्या चेंजेस है। बाकी इस बार जो इन्होंने सब कुछ सिस्टम किया वो पूरा नया किया है। बैटरी पैक पूरा रीडिज़ाइन किया गया है। बैटरी पैक को थोड़ा कॉस्ट कटिंग करके इसको लाइटर सेफर बनाया। थर्मल जो पहले आग लग जाती थी उसको भी इन लोगों ने काफ़ी उसको भी ध्यान दिया है कि ताकि वायरिंग वगैरह जले ना। मोटर में पावर थोड़ी ज़्यादा इस बार ग्यारह किलो वाट की मोटर है और ये मिड ड्राइव मोटर है जो बेल्ट से चलती है। और इस बार इन्होंने फ्रेम भी चेंज किया है क्योंकि अब ड्यूअल आ गया है, टेलीस्कोपिक सस्पेंशन आ गया है, पहले सिंगल मोनोशॉक था। अब मूव ओ एस जो फोर है उसकी मैं आप लोग को feature बता देता हूँ। ये feature जो ये इन लोग का अब आ रहा है ओ एस, इसमें काफ़ी बेहतरीन फीचर्स मिल रहे हैं।
पहले के मुकाबले, क्योंकि और ये आपका पंद्रह सितंबर से सबको मिलने लग जाएगा। अब देखिए इसमें इम्प्रूव्ड नेविगेशन के साथ साथ आपको जो ola के खुद के मैप्स वगैरह हैं, तो इस बार नेविगेशन से थोड़ी एक्यूरेसी इन लोगों ने काफ़ी अच्छी करने की कोशिश की है। और जो एक और इन लोग के इस बार नया feature इन लोगों ने डाला है कि फाइंड my scooter जो आपका है, तो आप अपना स्कूटर कहीं पे भी लोकेट कर सकते हैं और उस, उस आप अपनी जो लोकेशन है स्कूटर की वो आप कहीं पे भी शेयर कर सकते हैं। तो ये दोनों चीज़ इसमें अपडेट किए गए हैं। इसके अलावा बात कर ले तो आपका जो पार्टी मोड था वो मैंने आपको बता दिया। और जियो जो ये फेंस के नाम से है कि आप अपने स्कूटर की एक रेडियस सेट कर सकते हैं। अगर कोई बंदा आपका स्कूटर लेके गया तो उस रेडियस से और आगे वो नहीं बढ़ पाएगा जब तक आप अप्लाई नहीं करेंगे। अब इसमें टाइम फेंस भी डाल दिया है इन लोगों ने, आप अपने टाइम के अकॉर्डिंग उसको स्कूटर को ऑन ऑफ कर सकते हैं। प्रोफाइल कंट्रोल भी इसमें आपको इस बार दे दिया गया है, जिसमें काफ़ी सारे सारी चीज़ें हैं, जैसे कि आप क्या क्या मोड ऑफ कर सकते हैं और क्या क्या ऑन कर सकते हैं, तो ये भी सब चीज़ें हैं। डार्क मोड इसमें दिया है। तो मूव ओएस में काफ़ी अच्छे अपडेट्स हैं पहले के मुकाबले। और अब बात कर लेते हैं जो इसका नया feature है, वो जो नया feature आया है दोस्तों, वो इस बार इन लोगों ने अगर कोई आपका चोर वगैरह जैसे गाड़ी उठाते हैं तो इस बार टेम्पर डिटेक्शन का भी इसमें feature है। टेम्पर डिटेक्शन में आ, स्कूटर से अपने आप वार्निंग का जो है साउंड वगैरह आने लगता है, तो ये भी काफ़ी अच्छी चीज़ है। मूव ओएस में काफ़ी अपडेट्स इन लोगों ने किया है। केयर मोड इसमें मिल रहा है, जिसमें अब मूव ओएस में आपको स्कूटर बताएगा कि आपने पर मंथ कितनी सेविंग की है, कितना किलोमीटर आप चले हैं, कितना आपने ट्रिप किया है, कैसी रेंज मिल रही है, क्या माइलेज दे रहा है स्कूटर, जो भी सब चीज़ें हैं इस बार काफ़ी अच्छी चीज़ें दे रहे हैं। साथ साथ में आपने कितनी सी ओ टू बचाई है और कितना आपने जनरेशन बैटरी को कितना जो रीजनरेट हम लोग करते हैं। बाकी जो और एडिशनल feature जैसे हिल्ड होल्ड है, हिल जो होल्ड होता है वो वाला, और स्कूटर जो automatically hyper mode, sports modes, ये सब जो चीज़ें हैं वो भी इस बार थोड़ा अचीवमेंट भी इन लोगों ने निकाला है, तो जैसे जैसे मिलेगा आपको इसमें अचीवमेंट भी आपको देखने को। बाकी जो भी फीचर्स है वो दोस्तों बाद में पता चलेंगे, जब एक बार स्कूटर आ जाता है तो मैं उसका एक बार अच्छे से पूरा डिटेल वीडियो बना दूंगा। और ये सब चीज़ें अभी पंद्रह सितंबर से इसकी डिलीवरी शुरू होगी। तो बाकी तो आपको सब पता है, जो चार्जर वगैरह है वो सेम है, साढ़े सात सौ वाट्स का, और पोर्टेबल चार्जर है। होम चार्जर लिए इसमें इंस्टॉलेशन अलग से देनी होती है। तो बाकी सब चीज़ें तो सेम ही हैं एस वन और एस वन टू में। यही दो चार जो मेजर डिफरेंस है वो मूव ओ एस फोर का है। और आपका स्कूटर की बॉडी काफ़ी चेंज की है इस बार, आगे से डुअल सस्पेंशन जो दिया है टेलीस्कोपिक वाला, और एक फ्लैट बोर्ड दिया है, तो ये जो कि मुझे बहुत पर्सनली पसंद हुआ। price इसका जो है वन फोर्टी सेवन के आसपास है, मतलब one point forty seven lakh, और एक सौ बीस की स्पीड, एक सौ पंचानवे का आपको range इसमें मिल रहा है। अगर एक सौ पंचानवे range कह रहा है तो एक सौ अस्सी तक आप मान के चल सकते हैं। Eco mode, normal mode, sport mode, hyper mode, चारों ही मोड इसमें। डिजिटल की है, सिक्स पॉइंट फाइव are इसमें आपको लगेगा। पीक पावर थोड़ी बढ़ा दी है, लेकिन जो मिनिमम पावर पहले होती थी फाइव पॉइंट फाइव, उसको घटाकर इस बार फाइव कर दी गई है।
तो दोस्तों ये सब कुछ फीचर्स थे जो मैंने आपको सब एक्सप्लेन प्रॉपरली कर दिए हैं। और अब जब डिलीवरी मेरी होगी गाड़ी की तो उसका भी मैं पूरा डिटेल वीडियो बनाऊंगा, तब मैं आपको फिजिकली गाड़ी का पूरा वीडियो दिखाऊंगा, कैसे क्या आपका मतलब फर्स्ट जनरेशन से कैसे सेकंड जनरेशन में कितनी अलग दिख रही है। और फिर मैं बाकी का आपको सब कुछ डिलीवरी के समय ही एक बार जब मुझे मिल जाती है गाड़ी तब फिर मैं उसका पूरा डिटेल वीडियो आपको बताऊंगा। बाकी अगर आप लोग को कोई भी क्वेरी हो तो आप लोग मुझे कमेंट कर सकते हैं। और वीडियो को तब तक के लिए देखते रहिए, शेयर करिए और लाइक अच्छा लगा वीडियो तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें।